नमस्कार दोस्तों। दोस्तों देखिए यहाँ पे जो crank use कर रखा है उसका मेन रीज़न ये है कि जो crank है वो आरसीसी slab को कंप्रेसिव स्ट्रेस से सेफ रखता है और दूसरा ये है कि जो crank है वो नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट को रेजिस्ट करता है। इसलिए दोस्तों बीम की बोथ साइड में crank हमको यूज़ करना है। यहाँ पे वन साइड में यूज़ कर रखा है लेकिन दूसरे साइड में यूज़ नहीं।